आपको केवल यही करना है कि आप एक पूर्ण विक्सित जीवन के रूप में उपर उठें और चमकें क्योंकि जब आप बहुत अच्छा कर रहे होते हैं तो आप वही करेंगे जिसकी जरूरत है तब वो नहीं पूछेंगे सुबह उठने के बाद मैं कैसे प्रेरित रहूँ आपको एक प्रेरित व्यक्ति नहीं होना चाहिए आम तोर पर जब हम किसी को प्रेरित हुआ कहते हैं तो इसका मतलब होता है उनका अपना कोई अजंडा है जीवन का कोई अजंडा नहीं है ये आपके लिए एक पूर्ण विक्सित जीवन होना है एक जिंगूर पूर्ण विक्सित जिंगूर होने की कोशिश कर रहा है एक केंचवा पूर्ण विक्सित केंचवा होने की कोशिश कर रहा है एक पक्षी पूर्ण विक्सित पक्षी होने की कोशिश कर रहा है, एक पेड़ पूर्ण विक्सित पेड़ होने की कोशिश कर रहा है, एक मनुष्य को भी पूर्ण विक्सित मनुष्य होने के लिए प्रयास करना चाहिए, हमारा बस यही काम है, पर हम में से हर कोई अपना कर जा चुके हैं। हम्? आया ना? वो कहां है? वो सारे लोग, आपको लगता है वो सभी मूर्क थे? वो सभी मूर्क थे और वो मर गये. कैसा है? नहीं, वो भी आपकी ही तरह थे. शायद वो भी अधिकारी रहे हो, शायद वो राजा रहे हो, आपसे भी बढ़कर. हर तरह की चीजे हैं. अब सब उपरी मिट्टी बन चुके हैं. ये भी उपरी मिट्टी बन जाएगा. बस थोड़ा सा समय और जीवन एक छोटी सी चिंगारी है. आपका बेटा कितना बड़ा है सर? 25? तो 27 साल पहले वो कहां था सर? तो अगर कोई यहां नहीं है, तो हम कहते हैं कि वो मर चुके हैं, है न? 27 साल पहले वो मर चुका था. हम उसे 100 साल देंगे सर. 80 साल बाद, वो फिर से मर जाएगा. हम? आया न? तो 27 साल पहले वो कितने समय तक मरा रहा था सर? हम? लंबे समय तक. तो 85 साल या 80 साल बाद, वो कितने समय तक मरा रहेगा सर? बहुत लंबे समय तक. तो हम सभी बहुत लंबे समय तक मरे रहेंगे. हम बहुत ही थोड़े समय के लिए जीवित हैं हाँ बहुत ही थोड़ा सा समय मैं चाहता हूँ आप इसकी और इस त्रिष्टिकोंड से देखें आप कितने समय तक मरे रहेंगे आप कलपना नहीं कर सकते तो मान लीजिए हम दस हजार साल तक या एक लाग साल या दस लाग साल तक मरे रहते हैं ठीक है उसकी तुलना में आप कितने समय तक जीवित हैं बहुत बहुत छोटे समय तक जिसे आप जीवन कहते हैं वो एक छोटी से चिंगारी है आपको अकेली चीज यही करनी है कि आप उठें और एक पूर्ण विक्सित जीवन के रूप में प्रकाशित हों। जब हमारे आसपास किसी चीज की जरूरत होगी, तो हम स्वाभाविक रूप से उसे करेंगे, क्योंकि जब आप अद्भुत रूप से अच्छा कर रहे होते हैं, तो आप वही करेंगे जिसकी जरूरत है, है ना? जब आप दुखी होंगे, तब आप प्रेरित होंगे, हाँ? मुझे बताईए, जब आप बहुत खुश होते हैं, क्या आपने खुद की ओर देखा है? आप कितने अच्छे और अद्भुत होते हैं, आप किसी के लिए कुछ भी करने को तैयार होंगे, अगर जरूरी हो तो पीछे की और जुख जाएंगे, हाँ या ना? जब आप थोड़े परिशान होते हैं, ये कितना मुश्किल है, इसलिए अपने बच्चों को किसी चीज़ से प्रेरित होना मत सिखाईए, ये सारी बगवास पश्चिम से आ रही है, ये सभी सेल्फ हेल्प किताबें, खुद को प्रेरित कीजिए, आत्म विश्वास पैदा कीजिए, अपने आप पर यकीन कीजिए, आपने भगवान पर यकीन किया और इस दुनिया को इस हद तक नश्ट कर दिया, अब आप खुद पर यकीन करते हैं, आप क्या करेंगे? ये सारा कच्रा पश्चिम से आ रहा है, आपको प्रेरित होने की जरूरत नहीं है, आपको बस इतना देखना है, कि अभी ये अपने पून संभव स्तर पर कैसे हो, अगर ये पून रूप से जीवित है, देखें, यहाँ पक्षी है, आप जानते हैं, आप कहाँ से आएं, सर, दिल्ली? तमिलाडू, चन्नाई? चन्नाई कववे को छोड़ कर, शायद वहाँ कोई पक्षी नहीं है, तो अगर यहाँ आप कोई पक्षी देखते हैं, सर, छोटा पक्षी, सुभा में, यह वो सब कुछ कर रहा होता है, जो यह कर सकता है, है न? अलो? वो सब कुछ जो यह कर सकता है, वो कुछ नहीं छोड़ेगा, आपको बस यहीं करना है, वो सब कुछ जो आप कर सकते हैं, आप जो नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल ठीक है, एक कीडा वो नहीं कर सकता, जो एक पक्षी करता है, एक पक्षी वो नहीं कर सकता, जो एक हाथी करता है, एक हाथी वो नहीं कर सकता, जो हम करते हैं, हाया ना, लेकिन हमें वो करना चाहिए, जो हम कर सकते हैं, जो हम नहीं कर सकते, वो कोई माइने नहीं र समझने की जरूरत है कि जीवन एक छोटी सी चिंगारी है, ये बस बुबुबुबुब और खत्म, आपको समझ आए कि क्या हो रहा है, उससे पहले ही आप जा चुके होते हैं, जब तक आप दुखी ना हो, दुखी लोगों का जीवन बहुत लंबा होता है, सिर्फ उन्हें ल इसलिए समय बहुत रिलेटिव या सापेक शनुभव है, पर अगर आप इससे तुलना करते हैं कि आप कितने समय तक मरे रहेंगे, आप लाखों सालों तक मरे रहेंगे, आप बस थोड़ा सा ही जीवित रहें, इस बार किसी भी चीज से प्रेरित मत होईए, आपको बस यही करना है कि आपको एक पूर्ण विक्सिट जीवन बनना चाहिए, पचीस साल का लड़का उसे एक प्रेरित मनुष्य नहीं बनना चाहिए, उसे सिर्फ जीवन का एक विसफोट होना चाहिए, उसके बाद वो नहीं पूछेगा, मैं सुभा उटने पर प्रेरित कैसे महसूस क करते हैं, और नशीली चीजें वगर, सब कुछ, आम तोर पर शरीर मरना चाहता है, यह जीवत नहीं रहना चाहता, लोग, आपको पता है, यह सब कुछ पश्चिम से है, लोगों ने इस संस्कृति का निर्मान किया, वो क्या है, भगवान का शुक्र है, आज शुक्रवार ह आकड़े दर्शाते हैं, सत्तर प्रतिशत अमेरिकी अपने काम से नफरत करते हैं, ना पसंद नहीं, बलकि घ्रणा पांच दिनों तक अगर आप कुछ हैसा करते हैं, तो मुझे नहीं पता कि आप वीकेंड का आनंद कैसे उठाते हैं वीकेंड में सिर्फ इतना होता है कि आप बेहोशी के हालत में होते हैं या तो आप शराप पिये होते हैं, या ड्रग्स लिये होते हैं, या किसी चीज में लिप्ट होते हैं, ठीक है? उसके परे कोई बड़ा आनंद नहीं घटित हो रहा है हाया ना? सत्तर पतिशत लोग अपने काम से नफरत करते हैं आप इस तरह कैसे जी सकते हैं? आखिर आप ऐसी कोई चीज क्यों कर रहे हैं, जिससे आप नफरत करते हैं? सबसे पहली बात अगर आप जो कर रहे हैं, उसे पसंद नहीं करतें, तो आपको वो नहीं करना चाहिए कोई न कोई उसे हमेशा करेगा हलो? कोई मेरे पास आता है वो एक मल्टिनेशनल कंपनी को चलाते हैं एक वैश्विक CEO वो एक परिशान अवस्था में आते हैं और सद्गुरू मैं इसे सहन नहीं कर सकता वो हर रोज मुझे पर बहुत ज़्यादा दबाव डाल रहे हैं मैं इसे नहीं संभाल सकता इसका क्या मतलब है अगर आपको निकाल दिया जाता है तो कम से कम आप समुदर के नारे टहल सकते हैं शायद कोई और इस काम को आप से थोड़ी ज़्यादा खुशी से करे क्या आपको लगता है आप ही धरती को घुमा रहे हैं हलो तकलीफ क्या है क्या आप ही धरती को घुमा रहे हैं क्या आप ही से सूरज के चारो और घुमा रहे हैं सब कुछ मुफ्त है है ना हलो सब कुछ मुफ्त है आपको बस एक पूर्ण विक्सित जीवन बनना है अपने आपको बहुत ज़्यादा धार्णाओं, दर्शनों, मान्यताओं, बेतुके विचारों और भावनाओं से बांध कर आप जो हैं उससे कम मत हो ये नहीं, आप जो हो सकते हैं उससे कम कभी नहीं होना चाहिए आपको किसी दूसरे जतना अच्छा नहीं बनना है और आप कभी हो भी नहीं सकते, क्योंकि सभी अलग हैं पर आप जो हो सकते हैं, उससे कम नहीं होना चाहिए तो आपको इसके लिए प्रेड़ना की ज़रूरत नहीं है आपको जीवंतता की ज़रूरत है पचीस के उम्र में अगर आप बहुत जीवंत नहीं है तो आपको थोड़े साहरी की ज़रूरत है चन्नाई आम तोर पर सुबा सुबा जीवंत होता है यह बैंगलोर की तरह नहीं है बैंगलोर दस बजे उठता है चननाई आम तोर पर सुबा पांच बजे से ही जीवन्त हो जाता है इसलिए अपने बच्चों को प्रेरित मत कीजिए ये ज़रूरी नहीं है आपको देखना है कि वो कैसे आनंद पून और जीवन्त रहते हैं इसमें उनका शरीर और उनकी बुद्धी सबसे अच्छे तरीके से काम करेंगे अरे क्या वो बस खुश रहेंगे और कुछ नहीं करेंगे आप मुझे बताइए आप खुश होते हैं तब ज्यादा करने को इच्चुक होते हैं या दुखी होते हैं तब जब आप खुश होते हैं तब जिसकी भी जरूरत होती है आप उसे करने को तैयार होते हैं है ना जब आप बहुत खुश होते हैं तो आप अपने भोजन अपनी नींद को छोड़ने के इच्चुक होंगे और जो करने की जरूरत है उसे करेंगे है ना जब आप नाखोश होते हैं, ओ, आपसे कोई काम करवाना कितना मुश्किल है, खाया ना? तो एक पत्नी ने अपने पती को टेलिग्राम भेजा, जो एक तीन महिने की ट्रेनिंग पर था, I.S. उसने एक टेलिग्राम भेजा, चिंता करनी शुरू कर दीजिये, बागी समचार खत्में लिखूंगी, खुद के साथ ऐसा मत कीजिये, 25 की उमर में आप चिंता करनी शुरू कर दीजिये, बागी सब पीछे आ जाएगा, अगर आपको तनाव, बेचैनी महसूस हो रही है, तो आपके अपनी बुद्धी आपके खिलाफ हो गई है, अगर आप ये समझते हैं, कि सारा मानवी अनुभव भीतर से आ रहा है, तो आप खुद को पूर्नता की और कैसे नहीं ले जा सकते, इनर इंजिनेरिंग का वास्तावेकर्थ है, खुद को ऐसी अवस्था में ले कराना, जहां मनुष्य होने की आपकी सारी ख्रमताएं आपके लिए काम करती हों,